हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में सबसे बड़े सर्वे के आधार पर जोन वाइज ntpc के कट ऑफ का एनालिसिस करने वाले हैं। ये एनालिसिस लगभग 8 लाख वोट्स के आधार पर करने वाले हैं। तो चलिए इस सर्वे के अनुसार देखते हैं कि जोन वाइज एवं कैटेगरी वाइज कितने नंबर होने पर सीबीटी 2 की तैयारी कर सकते हैं। इसलिए आप लोग वीडियो को पूरा बस देखिएगा। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। सर्वे दिखाने से पहले आप लोगों को बता दूं कि अधिकतर वैसे कैंडिडेट जिसके 60 से अधिक अंक आ रहे हैं, ऐसे कैंडिडेट या तो फेज 1 या तो फेज 2 या तो फेज 3 के कैंडिडेट हो सकते हैं, क्योंकि बाकी फेजेज की तुलना में इन तीनों फेजेज के क्वेश्चन लेवल इजी थे, इसलिए इन सभी फेजेज के अधिकतर कैंडिडेट ने अच्छे स्कोर कर लिए। मैं सभी कैंडिडेट की बात नहीं कर रहा हूं, लेकिन 60 प्लस वाले अधिकतर कैंडिडेट आपको इसी तीनों फेजेज के मिलेंगे। साथ ही मैं ऐसा भी बिल्कुल भी नहीं बोल रहा हूं कि इन तीनों फेजेज के सभी शिफ्टों में आसान प्रश्न पूछे गए थे, लेकिन बाकी फेजेज के अनुसार इन तीन फेजेज के अधिकतर ऐसे शिफ्ट थे जहां की आसान प्रश्न पूछे गए थे। वैसे तो सभी फेजेज में कुछ न कुछ आसान शिफ्ट थे, लेकिन इन तीन फेजेज के मुकाबले कम थे। इसलिए जिनके भी 50 से 60 के बीच आ रहे हैं वे बिल्कुल भी ना घबराएं, नॉर्मलाइजेशन होने के बाद समान हो जाएगा। तो चलिए अब सर्वे के आधार पर देखते हैं कि जोन वाइज सेफ स्कोर क्या रहने वाले हैं। तो इस सर्वे में टोटल वोट्स की बात करें तो टोटल 7,85,000 वोट्स पड़े हैं। जितने भी यूट्यूबर द्वारा सर्वे किया गया था सभी सर्वे को एक जगह किया गया है, इसी के आधार पर एनालिसिस करने वाले हैं। 50 से कम अंक लाने वाले कैंडिडेट की संख्या देखें तो 1,80,540 है, यानी कि 23% ऐसे कैंडिडेट हैं जिसके 50 से कम अंक आ रहे हैं। वहीं 50 से 60 के बीच देखें तो 50 से 60 के बीच 3,49,630 कैंडिडेट है, यानी कि 44% ऐसे कैंडिडेट हैं जिनके 50 से 60 के बीच अंक आ रहे हैं। 60 से 70 के बीच देखें तो 60 से 70 के बीच 1,61,790 कैंडिडेट हैं, यानी कि साढ़े बीस प्रतिशत ऐसे कैंडिडेट हैं जिनके 60 से 70 के बीच अंक आ रहे हैं। 70 से अधिक की बात करें तो 70 से अधिक साढ़े बिरानवे हज़ार कैंडिडेट हैं, यानी कि साढ़े ग्यारह प्रतिशत ऐसे कैंडिडेट हैं जिनके 70 से अधिक अंक आ रहे हैं। इस सर्वे के आधार पर ओवरऑल कट ऑफ की बात करें तो ओवरऑल कट ऑफ सभी जोन का 55 से 65 के बीच रहेगा। 55 से 65 के बीच सभी जोन का कट ऑफ रहेगा। अगर वहीं जोन वाइज बात करें तो मालदा, मुजफ्फरपुर, जम्मू, गुवाहाटी, सिलीगुड़ी इन सभी जोन से यूआर से 55 या 55 से अधिक, अगर आप यूआर से हैं और 55 या 55 से अधिक अंक आ रहे हैं तो आप सेफ जोन में हैं। ओबीसी से 53 या 53 से अधिक, एससी से 50 या 50 से अधिक, एसटी से 47 या 47 से अधिक, ईडब्ल्यूएस से 51 या 51 से अधिक, पीडब्ल्यूबीडी ईएसएम से 45 या 45 से अधिक। अगर आप इस पांच जोन से हैं, अगर आपके कैटेगरी वाइज इतने अंक बन रहे हैं तो आप सेफ जोन में हैं।
और कुछ दिनों के बाद हर एक जोन का एनालिसिस करके कट ऑफ वीडियो बनाने वाले हैं, इसलिए आप लोग चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वहीं बेंगलुरु, बिलासपुर, चेन्नई, गोरखपुर, मुंबई, कोलकाता, पटना, रांची, सिकंदराबाद, तिरुवनंतपुरम इन सभी जोन की बात करें तो अगर आप यूआर से हैं, अगर आपके अंठावन या अंठावन से अधिक अंक बन रहे हैं तो आप सेफ जोन में हैं। ओबीसी से पचपन या पचपन से अधिक, एससी से बावन या बावन से अधिक, एसटी से उनचास या उनचास से अधिक, ईडब्ल्यूएस से तिरपन या तिरपन से अधिक, पीडब्ल्यूबीडी ईएसएम से सैंतालीस या सैंतालीस से अधिक। अगर आप इन सभी जोन से हैं, अगर आपके कैटेगरी वाइज इतने अंक बन रहे हैं तो आप सेफ जोन में हैं। वहीं अहमदाबाद, अजमेर, इलाहाबाद, भोपाल, भुवनेश्वर, चंडीगढ़ जोन की बात करें तो अगर आप जनरल से हैं तो अगर आपके साठ या साठ से अधिक अंक है तो आप सेफ जोन में हैं। ओबीसी से अंठावन या अंठावन से अधिक अंक है तो आप सेफ जोन में हैं। एससी से पचपन या पचपन से अधिक, एसटी से बावन या बावन से अधिक, ईडब्ल्यूएस से छप्पन या छप्पन से अधिक, पीडब्ल्यूबीडी ईएसएम से उनचास या उनचास से अधिक। अगर आप इन सभी जोन से हैं, अगर आपके कैटेगरी वाइज इतने अंक बन रहे हैं तो आप सेफ हैं। तो जिस भी कैंडिडेट के 45 या 55 के बीच अंक आ रहे हैं तो इनके भी चांस हैं, लेकिन इन सभी कैंडिडेट को नॉर्मलाइजेशन पर डिपेंड रहना होगा। तो आप सभी को पता है कि ntpc में इस बार नए फार्मूले से नॉर्मलाइजेशन किया जाएगा। अगर आपने अभी तक वे वीडियो नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया है, वे वीडियो जरूर देख लीजिएगा। उस वीडियो में हमने बताया है कि इस बार नॉर्मलाइजेशन के द्वारा कितने अंक तक बढ़ेंगे एवं कितने अंक तक घटने वाले हैं, इसलिए आप लोग वीडियो जरूर देख लीजिएगा। तो चलिए आज का वीडियो समाप्त करते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब तथा वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करते हैं। चलिए आज का वीडियो समाप्त करते हैं। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।